दोस्तों, किसी ने बहुत खूब ही कहा है कि मंजिलें उनको मिलती हैं जिनके सपनों में जान होती है, पंखों से कुछ नहीं होता, हौसलों से उड़ान होती है। जी हाँ दोस्तों, आज ऐसे ही दिग्गज कलाकार आज हमारे साथ मौजूद हैं। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं मनोज बाजपेयी साहब की। आइए उनसे रूबरू होते हैं। Sir, film festival, international film festival बीस तारीख से स्टार्ट हुआ, आप पहले दिन से ही मौजूद हैं। ओपनिंग सेरेमनी में ना सिर्फ भारत से बल्कि पूरी दुनिया से बड़े दिग्गज कलाकार मौजूद थे, क्या कहना चाहेंगे?
नहीं, एक <clears throat> ऐसा प्रयास है जो फोर्टी चौवालीस साल हो गए और चौवालीस साल से हमारी हमारी सरकार कर रही है। जो भी सरकार आती हैं वो ब, ब, बहुत ही बखूबी अपना काम निभाती है और धीरे धीरे ये अच्छा ही होता जा रहा है। तीन चार तीन साल पहले आया था और उस बार से लेके अब तक में काफ़ी बदलाव आया है। <clears throat> अच्छी अच्छी फ़िल्में पूरी दुनिया से उस इस साल की आ, आ रही हैं और हर साल आती रहें, हर साल हम लोगों को लुभाते रहें, यही हमारा प्रयास होना चाहिए।
सर, 326 फिल्में लगभग 75 देशों से यहाँ पर दिखाई गई हैं, तो फिल्म मेकर्स के लिए इसको आप कितना बड़ा प्लेटफॉर्म मानते हैं?
देखिए, ये सब ऐसी फ़िल्में हैं कि इनमें से बहुत सारी फ़िल्में डीवीडी पे भी नहीं आ पाती हैं और <clears throat> ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म होता है कोई भी फेस्टिवल जहाँ पर पूरी दुनिया के फ़िल्म मेकर्स एक दूसरे के साथ बैठकर एक दूसरे को अपना काम दिखा के एक दूसरे को प्रोत्साहित उत्साहित करते रहते हैं। एक ऐसा प्लेटफॉर्म होता है जहाँ पर एक हर हर दिमाग अपने अपनी बातें कह कहने के लिए जो है उसको मौका मिलता है, एक दूसरे के काम को जानने का मौका मिलता है। ये ये जितने बड़े रूप में हो उतना ही सांस्कृतिक रूप से जो है ये अपना बहुत सारा योगदान देते हैं।
अगर सर हम फ़िल्मों की बात करें तो आपने बहुत स्ट्रगल किया, उसके बाद यहाँ तक पहुँचे हैं, तो जो यंग फिल्म मेकर्स आ रहे हैं, एक्टिंग करना चाहते हैं, उनके लिए क्या कहना चाहेंगे?
नहीं, अब जी जान से लगे रहे क्योंकि उन्होंने हमेशा यही सोचा कि यही जानते हैं और कुछ नहीं जानते हैं। जब आप यही जानते हैं और कुछ नहीं जानते हैं तो फिर आपके लिए <clears throat> ये ज़रूरी हो जाता है कि 24 घंटे भी कम पड़े, तो इसमें पूरी लगन के साथ में लगे रहें और अपना काम करते रहें और लोगों को दिखाते रहें और दूसरे का काम देखते रहें, पढ़ते रहें। इसी से आदमी आगे बढ़ता है।
सर, अगर हम जो फिल्में आपकी राजनीति, आरक्षण, कई सारी फिल्में आ चुकी हैं, तो आने वाला प्रोजेक्ट क्या है, किस फिल्म पे काम कर रहे हैं?
अब ये कुछ साल जो हैं बड़े अच्छे गुजरे बॉक्स ऑफिस के मामले में और अच्छी फ़िल्मों के मामले में भी, चाहे वो राजनीति हो, चाहे आरक्षण हो, चाहे वो गैंग्स ऑफ वासेपुर हो, शूटर बडाला, स्पेशल छब्बीस, सत्याग्रह।
आशा करता हूँ कि आगे भी जो है चीज़ें अच्छी जाएँ। आगे आने वाली फ़िल्म सात उचक्के है और ट्रैफिक है।
सर, आखिरी सवाल, राजनीति का एक डायलॉग था, करारा जवाब मिलेगा, दर्शक उसको एक बार आपसे सुनना चाहेंगे।
मैं जब एक बार डायलॉग बोल देता हूँ और दूसरी फ़िल्म पे चला जाता हूँ तो फिर मुझे डायलॉग्स याद नहीं रहते हैं, क्योंकि अमूमन जो है फ़िल्में जो हैं मेरी, वो मैं जो परफॉर्मेंस करता हूँ वो डायलॉग ओरिएंटेड मेरी परफॉर्मेंस नहीं होती है, एक परफॉर्मेंस का हिस्सा होता है। और अच्छा होगा कि दर्शक उस फ़िल्म को फिर से डीवीडी पे मंगा के देखें और सुने तो ज़्यादा अच्छा रहेगा।
सर, केवल लास्ट सवाल, आपने इतना सारा स्ट्रगल करके आप यहाँ तक पहुँचे, कोई भी एक डायरेक्टर या कोई भी बॉलीवुड में एक ऐसा इंसान जिसको आप इसके लिए क्रेडिट देना चाहें?
कोई एक आदमी नहीं है, इसलिए बड़ा कहना मुश्किल है कि कोई किसी एक आदमी को योगदान रहा है। लेकिन अगर मैं सबसे पहले अगर किसी का नाम लूँगा जो मुझे फ़िल्मों में लेके आए, वो शेखर कपूर थे, बैंडिट क्वीन से लेके आए थे मुझे। या फिर जिस आदमी ने मुझे बहुत सारा कुछ सिखाया, महेश भट्ट थे। या जिस आदमी ने मुझे ये मुकाम दिया, जी जिसने मुझे करियर दिया, राम गोपाल वर्मा थे। तो बहुत सारे लोग हैं, एक आदमी का योगदान नहीं है, गोविंद निहलानी जी हैं। तो इन सब लोगों ने जो है मेरे शुरुआती दौर में बहुत मुझे सहारा दिया था।
सर, हमसे बात करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। तो दोस्तों, ये थे मनोज बाजपेयी साहब, जिन्होंने अपने ज़िंदगी के कुछ पल हमारे साथ बिताए। कैमरामैन अशोक के साथ गोवा से हृदय यादव, न्यूज़ पॉइंट।